क्लास फोर सब्जेक्ट है हमारा GK chapter number six the Olympic. Olympic क्या होते हैं? गेम्स होते हैं। ओलंपिक क्या है? यह एक स्पोर्ट्स इवेंट के जैसे होता है। Let us read. Warm up. Thousands of athletes around the world participate in the international sporting event held every four years. Thousand of athletes, कई हज़ारों एथलीट जो होते हैं, एथलीट यानी कि व्यायामी, कई हज़ारों व्यायामी एथलीट अराउंड द वर्ल्ड पूरी दुनिया में पार्टिसिपेट हिस्सा लेते हैं in the international sporting event. International अंतर्राष्ट्रीय खेल खेल का जो संबंधी घटनाएँ होती है, अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्टिंग इवेंट जो होते हैं उनमें हिस्सा लेते हैं। हेल्ड एवरी फोर इयर्स, जो हर चार साल से एक बार होता है। तो हजारों एथलीट्स जो होते हैं पूरे विश्व में, हजारों एथलीट्स जो होते हैं वो इस इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट में हिस्सा लेते हैं। और यह इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट कब होता है? हर चार साल में एक बार होता है। This international sporting event is called the Olympic. यह इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट को क्या कहते हैं? ओलंपिक कहते हैं। Hundreds of years ago it was first started in Athens, a city in Greece. Hundred of years ago, कई सालों पहले, सैकड़ों साल पहले, इट वाज फर्स्ट स्टार्टेड, ये सर्वप्रथम सबसे पहले स्टार्ट किया गया था ग्रीस के एक शहर एथेंस में। कई सालों पहले ये ग्रीस के एक शहर एथेंस में स्टार्ट किया गया था सबसे पहले। Match the sports with the symbols, जो स्पोर्ट्स यहाँ दिए गए हैं उनको अपने सिंबल से मैच करना है। तो नंबर वन है हमारा शूटिंग। तो शूटिंग किसके साथ करते हैं हम? गन के साथ। तो इसको जी से मैच करना है। यहाँ पे इतना मैच नहीं कर सकते इसलिए मैंने यहाँ पे आगे इनके नंबर ही लगाए हैं। तो जी से मैच करना है शूटिंग। देखो ये गन का सिंबल भी वैसा ही है। नंबर टू बॉक्सिंग। बॉक्सिंग हम कुछ बॉक्सिंग किसके साथ करते हैं? ग्लव्स के साथ। तो नंबर एच से मैच करना है। इसके सिंबल में भी यह देखो ग्लव्स पहने हुए हैं। Number three weight lifting. Weight lifting जो करता है तो क्या करता है? वेट को उठाता है। तो नंबर ए से मैच करना है। ये ए नंबर, ये देखो वेट वेट लिफ्टिंग का ही सिंबल है। नंबर फोर सॉकर, ये सॉकर खेल रहा है, ये सॉकर की बॉल भी है, है ना। तो ये सिंबल हम इजीली पहचान भी सकते हैं, इतने इजी है। नंबर फाइव स्विमिंग, एफ से मैच करना है, ये स्विमिंग का सिंबल है। नंबर सिक्स है टेनिस, ये टेनिस का रैकेट भी है इसके पास। नंबर सेवन है रोइंग, जो डी से मैच करना है हमें। बोट रोइंग जो होता है ये बोट रोइंग का है। और नंबर एट जिम्नास्टिक, ये ई, ये जिम्नास्टिक का सिंबल है।
क्लास फोर सब्जेक्ट है हमारा GK chapter number 7 medicine यानी कि दवाइयाँ। When we are not feeling well medicine help us to recover. जब हम अच्छा फील नहीं करते हैं तो मेडिसिन दवाइयाँ ही हैं जो हमें वापस अच्छा बनाने में हेल्प करती है। यानी कि जब हम बीमार होते हैं तो वापस ठीक किससे होते हैं? दवाइयों से ही ठीक होते हैं। There are different types of medicine. यह कई प्रकार की दवाइयाँ होती है, बहुत अलग-अलग तरह की दवाइयाँ होती है। Test your knowledge about medicines. हमारे, अ, चलो अब तुम्हारे नॉलेज को देखते हैं दवाइयों के बारे में। Fill in the blanks using the clues given in the help desk. Fill up है यहाँ पे और हेल्प डेस्क की हेल्प से हमें फिल करना है। Number 1 is an antibiotic is a medicine that kills disease causing germs. Antibiotic वो मेडिसिन है जो कि, अ, ऐसी बीमारियाँ जो जर्म से होने वाली बीमारियों को, अ, रोकती है या फिर खत्म करती है। तो ऐसी कौन सी दवाई है? एंटीबायोटिक। जब हम ऐसी कोई बीमारी होती है जो जर्म से होती है, यानी कि कोल्ड फीवर जब होता है ना, तो हम क्या लेते हैं? Antibiotic. Number 2, temporary loss of sensation is created by anaesthetic. Temporary loss of sensation यानी कि एक बार के लिए या फिर कुछ समय के लिए अपने सेंसेशन को खोना, अपने, अ, उत्तेजना को खोना किससे होता है? एनेस्थेटिक यानी कि बेहोशी की दवा जो बोलते हैं वो है। Number 3, pain reducing medicine are called analgesic. ये कौन सी दवाई है? पेन रिड्यूस, पेन रिड्यूसिंग या फिर जिसको हम बोलते हैं pain killer, analgesic. Number 4, an antacid fights against acidity. जब हमें एसिडिटी हो जाती है तो जो हम दवाई लेते हैं वो कौन सी होती है? एंटासिड। एंटासिड दवाई से क्या होता है? एसिडिटी खत्म हो जाती है। Number 5, we apply an antiseptic on wounds to prevent infection. Infection को रोकने के लिए हम वुंड्स पे, अपने घाव पे क्या लगाते हैं? एंटीसेप्टिक लगाते हैं, है ना, ताकि हमें घाव, हमारे घाव जो है उनमें इन्फेक्शन ना हो। Number 6, a medicine used to lower the temperature of our body when we have a fever is called a paracetamol. जब हमें फीवर होता है और हमारी, तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर जो होता है वो बहुत हाई हो जाता है और उस टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए, लोअर करने के लिए, टेम्परेचर को कम करने के लिए जो दवाई लेते हैं उसे क्या बोलते हैं? Paracetamol. Number 7, you would take an anti-tetanus injection if you accidentally stepped on a rusty nail and cut yourself. जब हम, आ, किसी नुकीली चीज़ से कट, अपने आप को काट लेते हैं या फिर कट जाता है और या फिर कोई जंग लगी चीज़ हमें लग जाती है तो हमें अपनी सेफ्टी के लिए कौन सा इंजेक्शन लेना चाहिए? एंटी टिटनस का।
And number eight if a dog has bitten a person it is safer to take an anti rabies injection anti rabies अगर कोई डॉग हमें बाइट कर लेता है, काट लेता है तो उसके लिए कौन सा इंजेक्शन लेना पड़ता है? एंटी रेबीज और या फिर कोई जंग लगी चीज़ हमें लग जाती है तो हमें अपनी सेफ्टी के लिए कौन सा इंजेक्शन लेना चाहिए? एंटी टिटनस का। And number eight if a dog has bitten a person it is safer to take an anti rabies injection anti rabies अगर कोई डॉग हमें बाइट कर लेता है, काट लेता है तो उसके लिए कौन सा इंजेक्शन लेना पड़ता है? Anti rabies.